तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? जो आप अपनी स्क्रीन पे गाड़ी देख रहे हो, आज इसके बारे में बात करेंगे, पूरा वो अराउंड दूंगा मैं आपको, इस गाड़ी को कवर करेंगे अपनी वीडियो में। मारुति सुजुकी ऑल्टो भाई सबके दिल की रानी है, पहाड़ों की रानी बोला जाता है। बहुत सारी कस्टमाइजेशन हुई है गाड़ी के वेरिएंट के अंदर, बहुत सारी चीज़ें चेंजेस की गई हैं, सारी चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं धीरे धीरे एक वन बाय वन। और एक चीज़ और बता दूँ, ये साधारण कोई ऑल्टो नहीं है भाई, आपको जो दिख रही है साधारण कोई ऑल्टो नहीं है, ये Alto K10 है। एक हज़ार सीसी का इंजन मिलता है इसके अंदर, ऑल्टो 800 नहीं, Alto K10 extra variant है ये। एक हज़ार सीसी का इंजन मिलेगा। सबसे ज़्यादा मस्त बात गाड़ी के अंदर क्या है, गाड़ी का कर्ब वेट 750 किलोग्राम, इसके अंदर वेट इतना मिलता है और 1000 सीसी का इंजन इसके अंदर दिया हुआ है। तो सबसे ज़्यादा खास बात यह है और इस कार की खासियत ये बना देती है। तो आगे की वीडियो में बात करते हैं गाड़ी के डिटेल्स के बारे में, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं वन बाय वन। ओके, तो भाई हम थोड़ी फ्रंट प्रोफाइल की बात करेंगे। फ्रंट प्रोफाइल से गाड़ी कैसी है, फ्रंट प्रोफाइल की तरफ तो आप देखेंगे तो भाई ये हाइलोजन का पूरा सेटअप मिल जाता है हेडलैम्प्स में देखने के लिए आपको, साइड में इंडिकेटर, और ये मारुति सुजुकी का लोगो बीच में दिख रहा होगा आपको। बड़ा सा नीचे स्क्रैच फ्रेश रेसिस्टेंट आपका इस तरीके का ये ब्लैक कलर की ग्रिल देखने के लिए मिल जाएगी, नीचे सिल्वर कलर का यहाँ पे बीच में क्लाइमेट दी हुई है। तो साइड में ये हो गया। और ये जो आप देख रहे हैं ग्लास के ऊपर इस तरीके का कुछ डिज़ाइन दिया हुआ है हेडलैम्प्स के ऊपर। व्हील बेस की बात करें तेईस सौ अस्सी एम एम का इसमें व्हील बेस आपको देखने के लिए मिल जाता है। तेरह इंच के टायर्स मिलते हैं इसमें आपको देखने के लिए। तेरह सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस, काफ़ी अच्छा व्हील बेस इसमें मिल जाता है ये आपको देखने के लिए। लेंथ की बात करूँ तो भाई इस गाड़ी में आपको पैंतीस सौ अस्सी एम एम की लेंथ मिल जाती है, थ्री फाइव एट्टी एम एम की लेंथ। तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है लेंथ गाड़ी की, इतनी एम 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 की लेंथ मिलती। चौदह सौ नब्बे एम एम की इसमें विड्थ देखने के लिए मिल जाती है और पंद्रह सौ बीस एम एम की इस गाड़ी में आपको हाइट देखने के लिए मिलेगी। तो ये तो पूरा सेटअप है भाई, मैंने आपको हाइट लेंथ विड्थ के बारे में बता दिया। और ये आप देखेंगे फेंडर के ऊपर ही आपको इंडिकेटर और ये इस तरीके का पार्ट ब्लैक कलर की लाइटिंग यहाँ पे दी हुई है। ओ आर बी एम पे इस तरीके का ये डिज़ाइन आपको ऐड ऑन करके इस Alto K10 में मिल जाता है। और ये जो हम वेरिएंट देख रहे हैं एल एक्स आई वेरिएंट है, मैं आपको पहले ही बता दूं, इस तरीके का ग्लॉसी कलर में है, बहुत बढ़िया है। ये कुछ चीज़ें ऐड ऑन हुई हैं यहाँ पे, सनवाइज़र इस तरीके की चीज़ें ये ऐड होने हुई हैं, पहले Alto K10 में नहीं आती थी। और बता रहा हूँ आपको एल एक्स आई का वेरिएंट है ये। स्पॉइलर इस गाड़ी में आपको देखने के लिए मिल जाता है, पहले नहीं मिलता था। तो अब करेंगे हम थोड़ी पीछे से बैक प्रोफाइल। पीछे का जो सेटअप है भाई पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया। पहले Alto K10 में ऐसी शेप नहीं देखने के लिए मिलती थी, स्पॉइलर नहीं मिलता था देखने के लिए, इसमें मिलने लगा है। और इसकी जो टेल लाइट है आप जो आप देख रहे हैं बिल्कुल शेप ही चेंज कर दिया है गाड़ी के टेल लाइट का। पहले ऐसा कुछ भी नहीं देखने के लिए मिलता था हमें। अब पीछे से काफ़ी बॉक्सी बॉक्सी किसी टाइप की लग रही है देखने में और काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी लग रही है। पहले वाली K10 भी अच्छी थी, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। एक चीज़ और देखेंगे आप, जो नीचे यहाँ पे नंबर प्लेट की प्लेसमेंट से नीचे जो ब्लैक कलर की स्क्रैच फ्री रेसिस्टेंट यहाँ पे इस तरीके की क्लाइंटिंग जो रिमोट स्टॉप लैंप आपको देखने को मिल जाता है। आप चलेंगे अंदर, अंदर से भाई गाड़ी का पूरा का पूरा माहौल हमारा इस तरीके का रहने वाला है। नीचे भाई आपको स्पीकर देखने के लिए मिल जाएगा, दिख रहा होगा बड़ा बड़ा जाली जाली सी यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है। तो नीचे स्पीकर, बोतल होल्डर के लिए स्पेस मिल जाएगा, ग्लास के लिए स्पेस मिल जाएगा। और ये जो यहाँ पे ये जो चीज़ देख रहे हैं ना आप, ये वो है जो मैंने आपको ओ आर वी एम्स के ऊपर as a accessories part change करके जो दी गई है, एड ऑन की गई है, वो सेम फीचर है। यहाँ पे डोर हैंडल ब्लैक कलर का और अंदर डोल टोन कलर में। और ये जो आप इसके देख रहे हैं भाई सीट कवर, ये एज एन एक्सेसरीज का पार्ट है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको दिखाई अभी तक, तो ये एड ऑन हुई है ऑल्टो K10 में। अब अंदर बैठ के देखते हैं भाई, अंदर बैठने के बाद किस तरीके का फील आता है। एसी वेंट्स के सराउंडिंग ये जो आप देख रहे हैं सेम सेम टच दिया हुआ है जो वहाँ पे ओ आर वी एम पे है, पावर विंडो के जगह दी हुई, और यहाँ पे भी बराबर म्यूजिक सिस्टम के बराबर में यही टच दिया हुआ है। एसी वेंट्स के चारों सराउंडिंग एरिया में यहाँ पे भी आपको देखने के लिए ये मिल जाता है। अब करते हैं इग्निशन ऑन, पहले चाबी दिखा देता हूँ। चाबी दोनों ही सेम मिलेंगे आपको, ठीक है भाई, सेकेंडरी प्राइमरी दोनों सेम है। इग्निशन ऑन करके मीटर के बारे में और देख लेते हैं, मीटर गाड़ी का कैसा है। काफ़ी बेसिक सा है, ठीक है, अच्छा है। यहाँ से ट्रिपिंग देख सकते हैं आप, सामने आपको बहुत सारी ड्राइविंग इन्फॉर्मेशन आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। यहाँ से trip A, trip B, average, सारी चीज़ें यहाँ से चेक करके आप देख सकते हैं। ठीक ठाक है वैसे Alto K10 के लिए ठीक है। ये म्यूज़िक सिस्टम हमारा इस तरीके का मिलता है, Bluetooth, A M F M supporting, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगी। पावर विंडो इसमें फ्रंट में टू ही मिलेंगे, हज़ार लाइट के बराबर में, हज़ार लाइट हमारे बीच में होने वाली है। और ये एसी के मैनुअल कंट्रोल्स, ये तो ऑल्टो के पहले से सेम के सेम इस तरीके के ही चलते आ रहे हैं, इसमें तो कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। जो Alto K10 से नीचे के मॉडल है वो लोग उसमें भी ऐसे मिलेगा। ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट यहाँ मिल जाता है आपको देखने के लिए। और भाई नीचे टू ग्लास का फोल्डर, छोटा मोटा स्पेस रखने के लिए स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ये मिलेगा, हैंड ब्रेक है आपका यहाँ पे। तो इस तरीके का तो ये ठीक ठाक है भाई। और ये गाड़ी का है हमारा ग्लोब बॉक्स, ग्लोब बॉक्स में स्पेस भी ठीक है। अब चलेंगे भाई हम पीछे वाले पार्ट पे, गाड़ी का पीछे का पार्ट ये इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाता है। पावर विंडो आपको आगे मिलते हैं, पीछे तो आपको हाथों से ही मेहनत थोड़ी करनी पड़ेगी। ये सेम यहाँ पे चीज़ देखने के लिए मिल जाती है, बढ़िया है। और अंदर का जो पूरा सीट का माहौल है वो इस तरीके का है। अंदर बैठ के देख लेते हैं। वैसे अंदर देखो बैठ के मुझे बताने की ज़रूरत तो शायद नहीं है, आप सभी को पता है ऑल्टो में कितना स्पेस होता है, बट फिर भी पाँच फुट आठ इंच हाइट है मेरी। आगे वाली ड्राइविंग सीट एडजस्ट की हुई है बिल्कुल पीछे, पीछे करने के बाद भी इतनी यहाँ पे सपोर्ट मिल जाती है। और ऑल्टो में इतना ही काफ़ी होता है, इससे ज़्यादा नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा पॉकेट एड ऑन है, यहाँ पे पॉकेट्स तो खैर पुराने ज़माने की सीट्स में ही भी मिलती हैं ये तो देखने के लिए। और ये जो स्पेस है इसमें अब मोबाइल रखना तो ठीक नहीं, हानिकारक हो जाएगा थोड़ा।
मुझे स्पेस मोबाइल के लिए तो रखनी है, छोटी मोटी चीज़ें आप इसमें रख सकते हैं, कॉइन्स वगैरह या ग्लास भी आई थिंक नहीं आ पाएगा इसमें। तो तो इस तरीके का तो अंदर का व्यू है। फ्यूल कैपेसिटी हमारी जो आप ये देख रहे हैं, फ्यूल कैप हमारा थर्टी सेवन लीटर कैपेसिटी इसमें आपको मिल जाती है। बूट की बात करेंगे, बूट ओपन कर लेते हैं गाड़ी का। बूट देखेंगे तो बूट ठीक है, ऑल्टो K10 के अकॉर्ड मतलब सही है, बढ़िया है स्पेस। और बूट में ना एक चीज़ ऐड ऑन की गई है, मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये जो मैट देख रहे हैं ना आप, मैट ये as a accessories add on किया गया है। पहले तो आई थिंक ऐसा कुछ नहीं था। 241 लीटर का इसमें बूट स्पेस आपको मिलता है। अब हमने बूट स्पेस बंद कर दिया, आगे की बात करते हैं भाई। ये थोड़ी सी अब हम इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको के सीरीज़ का 1000 सीसी का इंजन मिल जाता है, जिसमें आप, जो आपको 49 bhp की पावर, 89 एनएम का टॉर्क आपको निकाल के दे देता है। अगर मैं गाड़ी के एक्स शोरूम की प्राइस की बात करूं तो इस गाड़ी का आपको आई थिंक पाँच लाख छः हज़ार सात हज़ार रुपये समथिंग इसका एक्स शोरूम का प्राइस है गाड़ी का। आप चेकआउट कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, मतलब आप उसमें एरिया डाल के अपना कहाँ से आप बिलोंग करते हैं वो डाल के गूगल से आप पता कर सकते हैं। पाँच लाख छः हज़ार रुपये ही वैसे इसका एक्स शोरूम प्राइस है। गाड़ी के बारे में ऑल ओवर रिव्यू मेरा इस गाड़ी का ऐसा था। मेरी वीडियो छोटी सी हमारी ऐसी थी रिव्यू की ऑल्टो K10 के बारे में। तो भाई अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाना। आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। मतलब अगर भाई आपका कोई भी सवाल हो इस गाड़ी से रिलेटेड, एक्स शोरूम प्राइस से रिलेटेड या फिर ऑन रोड प्राइस आपको जानना हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो भाई देखो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, थैंक यू. मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।